जय श्री राधे दोस्तों, Kp ki Vani चैनल में आपका स्वागत है। माता रानी का आशीर्वाद पाने हेतु कमेंट में हर हर महादेव और जय माता दी अवश्य लिखें। यकीन जानिए माता रानी की कृपा आप पर और आपके पूरे परिवार पर अवश्य ही बरसेंगी और आप सौ परिवार स्वस्थ एवं सुखी रहेंगे। साथ ही आपकी सभी मनोकामनाएं यथाशीघ्र अवश्य ही पूर्ण होंगी। आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपकी शादी में अड़चने आ रही है, शादी तय होने के बाद टूट जा रही है या शादी में किसी न किसी वजह से व्यवधान आ रहा है, तो अब आप Kp ki Vani से संपर्क कर अपनी कुंडली बनाकर अथवा दिखाकर विवाह की पूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। Kp ki Vani पर कुंडली देखकर यह जानकारी दी जाती है कि आपकी शादी कब होगी, कहाँ होगी, कैसे होगी, किससे होगी, किस दिशा में होगी, कितनी दूरी पर होगी, किस नाम से होगी, किस राशि से करनी चाहिए, जीवन साथी का रंग रूप स्वरूप स्वभाव और उनका करियर कैसा रहेगा, आपका करियर कैसा रहेगा। अगर आप लव मैरिज करना चाहते हैं तो माता पिता की सहमति मिलेगी कि नहीं मिलेगी, ये तमाम तरह की जानकारी आपको कुंडली बनाकर अथवा देखकर दी जाएगी। Kp ki Vani पर दोनों माध्यमों से, यानी कि मौखिक और लिखित दोनों माध्यमों से पूर्ण जानकारी दी जाती है। तो आप एक बार Kp ki Vani से अवश्य ही संपर्क करें। इसके लिए मामूली शुल्क ली जाती है। तो आप Kp ki Vani से अवश्य ही संपर्क करें। Kp ki Vani पर नवीन तकनीक के जरिए यह जानकारी दी जाती है और यह जानकारी आपको हिंदी में विस्तार पूर्वक कुंडली बनाकर भी और मौखिक रूप से भी जानकारी दी जाती है। तो इसके लिए आप आठ पांच दो एक आठ तीन पांच छह सात शून्य eight five two one eight three five six seven zero इस नंबर पर आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं अथवा फोन कॉल कर सकते हैं। आपको यथाशीघ्र जवाब देने की पूरी कोशिश की जाएगी। अगर आपकी कुंडली बनी हुई है तो आप Kp ki Vani के व्हाट्सएप नंबर पर अपनी कुंडली अवश्य भेजें। ग्रह दशा अंकित होने पर आपको निःशुल्क जानकारी दी जाएगी कि आपकी शादी कब तक हो सकती है। अन्यथा आप Kp ki Vani से अपनी कुंडली बनवा सकते हैं। वहीं ऐसे जातक जिनकी शादी तय हो चुकी है या तय होने वाली है, बातचीत चल रही है, वे अपनी कुंडली मिलान अवश्य करा लें। ज्योतिष शास्त्रों में नारी दोष, भकुट दोष और मांगलिक बलि होने पर शादी न करने की सलाह दी जाती है। मैं भी आपको ऐसी परिस्थितियों में शादी न करने की सलाह देता हूं। और कई ऐसे जातक हैं जिनकी कुंडली मिलान की है और उनको भी मैंने जानकारी दे के यह सलाह दी है कि अगर भकुट दोष, नारी दोष या मांगलिक बलि से पीड़ित है तो उन्हें सलाह दी गई है कि वे शादी न करें। तो इसके लिए आप अपने नजदीक के किसी प्रकांड पंडित व ज्योतिष से संपर्क कर सकते हैं। अन्यथा Kp ki Vani पर आपका पूर्ण रूप से स्वागत है।
हम आपको मामूली शुल्क पर पूर्ण जानकारी अवश्य देंगे। वहीं अगर आप विवाहित हैं और वैवाहिक जीवन में किसी प्रकार की परेशानी है तो भी आप अपनी कुंडली मिलान अवश्य करा लें और यह जानकारी अवश्य ज्ञात कर लें कि आपकी शादी में क्यों देर हो रही है अथवा शादी के पश्चात आपके जीवन में क्यों परेशानियां आ रही हैं। तो यह तो आपको Kp ki Vani की प्राथमिक जानकारी के बारे में थी, यानी कि उन सेवाओं के बारे में जो अवश्य आपको प्राप्त होनी चाहिए। आइए अब आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि आपको थंबनेल में पढ़ने को मिला है कि उन छह राशियों के बारे में मैं बताने जा रहा हूं जिनकी विवाह के योग शुक्र के राशि परिवर्तन के चलते हो रहा है। तो इसके बारे में पूर्ण जानकारी ज्ञात कर लेते हैं। इकतीस मार्च को शुक्र का जो है राशि परिवर्तन हो रहा है। शुक्र ग्रह इकतीस मार्च को प्रातःकाल आठ बजकर चौवन मिनट पर मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। शुक्र का कुंभ राशि में गोचर सत्ताईस अप्रैल तक होगा। उसके बाद वह मीन राशि में गोचर कर जाएंगे। शुक्र को स्त्री सुख और विवाह सुख का कारक माना गया है। लड़कों के शादी के कारक शुक्र देवता ही माने जाते हैं। शुक्र को मजबूत करने के लिए शिव जी की पूजा करनी चाहिए। ऐसे जातक जिनकी कुंडली में शुक्र निम्न अवस्था में भी रहे तो भी उस जातक के शादी के प्रबल योग रहते हैं। वहीं शुक्र का जीवन साथी के भाव में रहना लड़कों के लिए बेहद ही अनिवार्य है, क्योंकि अगर जीवन साथी के भाव में शुक्र रहता है तो जातक की शादी बहुत शीघ्र हो जाती है, हालांकि उनकी कुंडली में कोई अन्य दोष ना लगा हो। तो सौर मंडल में सूर्य के बाद दूसरा बड़ा ग्रह शुक्र को माना जाता है और चंद्रमा के बाद सबसे ज्यादा चमकने वाला ग्रह भी सूर्य ही है। शुक्र को शुभ ग्रह के रूप में जाना जाता है। यह प्यार, रोमांस, वैवाहिक सुख, शोहरत, कला और सौंदर्य का कारक माना जाता है। कुंडली में शुक्र वृषभ और तुला राशि का स्वामी माना जाता है। मीन राशि में ये उच्च, कन्या राशि में ये नीच होते हैं। ज्योतिष की माने तो नवग्रहों में बुध और शनि इसके मित्र हैं और सूर्य व चंद्रमा इनके शत्रु माने गए हैं। सप्तम भाव में अगर शुक्र मजबूत हो तो शादी शीघ्र हो जाती है। वहीं सप्तम भाव में शुक्र के कमजोर रहने से विवाह में देरी होती है। ऐसे व्यक्ति के एक से अधिक रिश्ते भी हो सकते हैं। दाम्पत्य जीवन भी प्रभावित होता है। साथ ही कमजोर शुक्र खर्च में भी वृद्धि कराता है और जातक विलासिता की वस्तुओं में लिप्त रहता है। उपाय के तौर पर जातक को ससुराल वालों के साथ साझेदारी से बचना चाहिए और जीवन साथी को नीले कपड़े नहीं पहनने चाहिए। आइए अब मैं आपको इसके बारे में विस्तार से बताता हूं। तो शुक्र जो है विवाह के कारक माने जाते हैं।
शुक्र जब मजबूत हो तो शादी शीघ्र हो जाती है। जैसा कि मैंने आपको पूर्व में बताया है कि शुक्र को मजबूत करने के लिए शिव जी की पूजा करनी चाहिए। इसके लिए सोमवार और शुक्रवार के दिन शिव जी को कच्चा दूध चढ़ाए। वहीं सोमवार और शुक्रवार शनिवार के दिन जल में काले तिल मिलाकर शिव जी को अर्घ दे, इससे भी विवाह के योग बनने लगते हैं। तो शुक्र जो है कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं, वर्तमान भी मकर राशि में है, और जब शुक्र कुंभ राशि में गोचर करेंगे तो कुंभ राशि के जातकों के लिए शुभ योग बनेगा। इसके अलावा भी दो अन्य राशि के विवाह के योग प्रबल बनेंगे, वो हैं वृषभ और तुला, क्योंकि इनके राशि स्वामी स्वयं शुक्र हैं। इसके अलावा दो अन्य राशियों के बारे में भी बताऊंगा और पूर्ण जानकारी दूंगा। उससे पहले आपको बता दूं कि अप्रैल महीने में विवाह के योग कब कब हैं। Kp ki Vani पर आपको उन तिथियों के बारे में बताया जाता है जिन दिनों में चार घंटे से अधिक शुभ मुहूर्त है। तो उसी के आधार पर मैं आपको सत्रह अप्रैल से लेकर तीस अप्रैल के मध्य जिन तिथियों को चार घंटे से अधिक के समय तक विवाह मुहूर्त है उसके बारे में जानकारी देने जा रहा हूं। तो अप्रैल सत्रह दो हज़ार बाईस के दिन रविवार है, शुभ मुहूर्त प्रातःकाल सात बजकर सत्रह मिनट से अगले दिन पांच बजकर चौंतीस मिनट अप्रैल अठारह तक है। नक्षत्र स्वामी है, जबकि तिथि प्रतिपदा एवं द्वितीया है। अप्रैल उन्नीस दो हज़ार बाईस के दिन मंगलवार है, शुभ मुहूर्त संध्या काल पांच बजकर दो मिनट से देर रात एक बजकर उनचालीस मिनट तक है। नक्षत्र अनुराधा है, जबकि तिथि चतुर्थी है। अगली तिथि इक्कीस अप्रैल को है, गुरुवार के दिन है। शुभ मुहूर्त प्रातःकाल दस बजकर बाईस मिनट से देर रात नौ बजकर बावन मिनट तक है। नक्षत्र मूल है, जबकि तिथि षष्ठी है। अगली तिथि उसके बाद बाईस अप्रैल के दिन के है। दिन इस दिन शुक्रवार है। शुभ मुहूर्त संध्या काल आठ बजकर चौदह मिनट से लेकर प्रातःकाल पांच बजकर पचास मिनट तक है। नक्षत्र उत्तराषाढ़ा है, जबकि तिथि सप्तमी है। अगली तिथि अप्रैल तेईस को है। दिन इस दिन शनिवार है। शुभ मुहूर्त प्रातःकाल पांच बजकर पचास मिनट से लेकर संध्याकाल छह बजकर चौवन मिनट तक है। नक्षत्र उत्तराषाढ़ा है, जबकि तिथि अष्टमी है। अंतिम तिथि अट्ठाईस अप्रैल दो हज़ार बाईस को है। दिन इस दिन बेहद शुभ है, गुरुवार का दिन है। गुरुवार यानी भगवान श्री हरि विष्णु जी का वार है। गुरुवार का दिन भगवान श्री हरि विष्णु जी को समर्पित होता है। ऐसा कहा जाता है कि लड़कियों को गुरु का व्रत करना चाहिए। गुरुवार का व्रत करने से लड़कियों की शादी शीघ्र हो जाती है। गुरु के मजबूत रहने से लड़कियों की शादी बहुत जल्द हो जाती है। वहीं गुरु अगर कमजोर रहे तो जीवन साथी या विवाह में देर होती है। शुभ मुहूर्त इस दिन संध्या काल चार बजकर उनतीस मिनट से देर रात बारह बजकर छब्बीस मिनट तक है। नक्षत्र उत्तर भाद्रपद रेवती है, जबकि तिथि त्रयोदशी है। तो यह तो मैंने विवाह मुहूर्त के बारे में बताया है, शुक्र के राशि परिवर्तन के बारे में बता दिया हूं। वैसे मैं आपको बता दूं कि गुरु का राशि परिवर्तन भी तेरह अप्रैल को हो रहा है। तेरह अप्रैल से पहले आठ अप्रैल को जो है वो मंगल भी राशि परिवर्तन कर कुंभ राशि में आ रहे हैं। इकतीस मार्च को जो है शुक्र जो है कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे, बुध जो है वो मीन राशि में उपस्थित हैं, सूर्य मीन राशि में उपस्थित हैं, राहु वृषभ राशि में उपस्थित हैं, शनि मकर राशि में उपस्थित हैं और चंद्रमा का सवा दो दिनों के बाद राशि परिवर्तन होता रहता है। तो यह तो जानकारी आपको राशि परिवर्तन के बारे में बताया। आइए अब मैं आपको उन छह राशियों के बारे में बता देता हूं। तो जैसा कि आपको बताया कि वृषभ और तुला इनके राशि स्वामी जो हैं वो शुक्र माने जाते हैं, तो इन दोनों के लिए शुभ योग बना रहा है। वृषभ राशि के जातकों के विवाह के योग तेईसवें वर्ष से बनते हैं और अधिकतम उनतीस वर्ष तक विवाह के योग रहते हैं। यानी कुल मिलाकर कहें तो तेईस से लेकर उनतीस वर्ष के मध्य विवाह के योग वृषभ राशि के जातकों के रहते हैं। विवाह का महीना जो है वो अप्रैल का ही है, यानी कि आपकी विवाह के योग जो है अप्रैल में हंड्रेड परसेंट है। शीघ्र विवाह के लिए क्या करे तो मंगलवार को हनुमान जी को लाल फूल चढ़ाना बेहद ही श्रेष्ठ कर होगा। विवाह प्रस्ताव टी एच पी नाम में से किसी एक जातक से आने की संभावना प्रबल है। हालांकि विवाह अगर मकर राशि से हो तो ज्यादा बेहतर है। अगली राशि तुला राशि है, तो तुला राशि के जातकों के विवाह के योग बीसवें वर्ष से ही बनते हैं। बात करें महीने की तो अप्रैल का महीना बेहद शुभ है, क्योंकि गुरु का राशि परिवर्तन हो रहा है और वर्तमान में शुक्र का कुंभ राशि में गोचर होने जा रहा है और शुक्र के तुला राशि और वृषभ राशि के जो राशि स्वामी हैं वो स्वयं शुक्र हैं। शीघ्र विवाह के लिए हर मंगलवार को गरीबों के बीच मीठी चीजें बांटना आपके लिए श्रेष्ठ कर होगा। विवाह प्रस्ताव जी एम टी नाम से इकतीस मार्च के बाद आने वाला है और इनमें से किसी एक जातक के साथ आप परिणय सूत्र में बंध सकते हैं। अगली राशि कुंभ राशि है, तो कुंभ राशि के जातकों के प्रबल योग बन रहे हैं, क्योंकि कुंभ राशि में वर्तमान समय में गुरु कुंभ राशि में है और इकतीस मार्च को जो है शुक्र भी कुंभ राशि में आ जाएंगे। यानी कि लड़के और लड़कियां जो कुंभ राशि के जातक हैं उनके लिए तो हंड्रेड परसेंट गारंटी संभावना है कि आपके विवाह हो ही जाएंगे। शादी किस दिशा में होगी तो पश्चिम दिशा में होने की संभावना है। किस नाम से हो सकती है तो पी आर ए नाम में से किसी एक जातक से होने की संभावना बन रही है। मिथुन राशि के जातकों से शादी करना आपके लिए श्रेष्ठ होगा। क्या करें तो भगवान शिव जी की पूजा करें और राशि स्वामी शनिदेव की पूजा करें, तो इससे योग बनने लगेंगे। सिंह राशि, तो सिंह राशि के बारे में मैंने पूर्व से बताया कि गुरु राशि परिवर्तन के चलते सिंह राशि के सप्तम भाव में विराजमान है। इसके चलते सिंह राशि के जातकों के पूर्व से ही यानी कि दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार बाईस तक प्रबल योग है। विवाह पूरब दिशा में होने की संभावना है। M K S B N C नाम में से किसी एक जातक से आपकी विवाह होने की प्रबल संभावना बन रही है। अगली राशि मकर राशि है, तो जैसा कि आपको पता है कि मकर राशि, धनु राशि और कुंभ राशि के जातकों पर साढ़े सात ही चल रही है, लेकिन वर्तमान समय में शुक्र जो है मकर राशि में विराजमान है, इसके चलते मकर राशि के जातकों के विवाह के योग बने। हालांकि मार्च में विवाह के योग नहीं है क्योंकि खरमास चल रहा है, लेकिन रिश्ते तय हो सकते हैं। तो इन दिनों में आपके रिश्ते तय होने के प्रबल संभावना है। ऐसे जातक जिनकी आयु इक्कीस वर्ष से तीस वर्ष के मध्य है और उनकी राशि मकर है तो उनके विवाह के योग प्रबल है। शीघ्र विवाह के लिए क्या करें तो शुक्ल पक्ष में चंद्रमा को जल में सफेद फूल डालकर अर्घ देना आपके लिए श्रेष्ठ कर होगा। विवाह प्रस्ताव एच या वाई नाम के जातक से आने की संभावना बन रही है, हालांकि इसमें बदलाव भी हो सकता है। अगली राशि धनु राशि है। धनु राशि और मीन राशि। मीन राशि में वर्तमान समय में सूर्य है, बुध है और आने वाले समय में गुरु भी मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। और मीन के जो राशि स्वामी है वो गुरु हैं और धनु के राशि स्वामी भी जो है वो गुरु हैं। तो गुरु के मजबूत रहने से, गुरु के मीन राशि में प्रवेश करने से धनु और मीन राशि के जातकों के विवाह के प्रबल योग बन रहे हैं। धनु राशि के जातकों के विवाह के योग इक्कीसवें वर्ष से बनते हैं और अप्रैल महीने में हंड्रेड परसेंट योग है। शीघ्र विवाह के लिए हर गुरुवार को और हर बुधवार को भगवान गणेश जी को और भगवान श्री हरिविष्णु जी की पूजा करें, अर्चना करें और उन्हें फल फूल आदि अर्पित करें। अपने शीघ्र विवाह के हेतु कामना करें तो आपकी कामना अवश्य पूर्ण हो जाएगी। विवाह प्रस्ताव एस टी I नाम में से किसी एक जातक से आने की संभावना बन रही है। अगली राशि और अंतिम राशि मीन राशि है। तो इनका नाम अक्षर डी यानी दो से शुरू होता है। इनके राशि स्वामी बृहस्पति हैं, आराध्य देव श्री विष्णु नारायण जी हैं। तो विष्णु नारायण जी की कृपा मीन राशि के जातकों पर तेरह अप्रैल से बनने वाली है और यह एक साल नौ दिनों तक बनी रहेगी, यानी कुल मिलाकर तीन सौ तिहत्तर दिनों तक जो है मीन राशि में ही गुरु का गोचर रहने वाला है। इस दौरान आपकी शादी होने की प्रबल संभावना है। तो मीन राशि के जातकों की शादी के योग किसवें वर्ष से बनते हैं? महीना अप्रैल से तो बन ही रहे हैं और एक साल में तो हंड्रेड परसेंट गारंटी शादी हो ही जाएगी। शीघ्र विवाह के लिए तुलसी के पौधे के नीचे घी का दीपक जलाना श्रेष्ठ कर होगा। इसके अलावा आप भगवान श्री विष्णु जी की आराधना, पूजा और उपासना करें तो आपके सभी बिगड़े काम बन जाएंगे। शादी उत्तर पूर्व दिशा में होने की संभावना अधिक है। वहीं एस जी वी नाम के जातक से होने की संभावना बन रही है, यानी विवाह प्रस्ताव एस जी वी नाम में से किसी एक जातक से आने की परिणय सूत्र में आप बन सकते हैं। हालांकि मेष राशि के जातकों से भी शादी करना आपके लिए उत्तम रहेगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में बताई गई जानकारी ज्योतिष पंचांग, मान्यताओं और धर्म ग्रंथों से दी गई है। हमारा उद्देश्य महज आपको सूचना पहुंचाना है। आप इसे सूचना हेतु ले। इसके अतिरिक्त अगर आप इनको मानते हैं, अपनाते हैं अथवा उपयोग करते हैं तो इसके आप स्वयं जिम्मेवार हैं। आप चाहे तो Kp ki Vani संपर्क करें, अन्यथा अपने नजदीक के किसी प्रकांड पंडित अथवा ज्योतिष से संपर्क कर अपनी कुंडली अवश्य दिखा लें।
इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के डैशबोर्ड अथवा प्लेलिस्ट पर जाएं और अपनी राशि अनुसार वीडियो जरूर देखें। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसे लगी, लाइक, कमेंट और शेयर कर हमें जरूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। माता रानी कृपा से आपके चेहरे पर हमेशा मुस्कान बनी रहे, आप सौ परिवार स्वस्थ एवं सुखी रहे। आप सभी के प्यार और स्नेह के लिए आप सबको हृदय से धन्यवाद करता हूं। आप लोग इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहे, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लेता हूं कि जल्द एक नए वीडियो और एक नई जानकारी लेकर आपके समक्ष हाजिर रहूंगा। तब तक के लिए इस नाचीज दोस्त को इजाजत दे। आप जहां रहे मस्त रहे, स्वस्थ रहे, व्यस्त रहे, माता रानी की असीम कृपा पर बरसती रहे। परम पिता परमेश्वर आपको सद्बुद्धि, सतमार्ग और आगे बढ़ने की शक्ति दे। नमस्कार, जय श्री राधे दोस्तों, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय वाहेगुरु।